Hello friends, welcome back MK knowledge group में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण रूप से बात करेंगे छत्तीसगढ़ के लोकगीतों के बारे में। काफ़ी जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चनों को देखेंगे। तो मैंने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की इसमें सम्मिलित किया है जो प्रीवियस ईयर्स में सीजी Vyapam में आए हुए हैं और मंडी निरीक्षक में आपका आने के इसमें चांस है, तो उन सभी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो वीडियो का आप अंत तक बने रहिएगा और इस चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए हम बात करते हैं इस चैनल का पहला जो प्रश्न है वह है बांस गीत कौन गाते हैं। तो छत्तीसगढ़ के लोकगीतों में बांस गीत बहुत फेमस है। आपको चार ऑप्शन दिए गया है। चार ऑप्शन में है देवार है, बस देवा है, राउत है और भाट है। तो इसमें आपको बताना है कि बांस गीत कौन गाते हैं। आपको महत्वपूर्ण रूप से जानकारी होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ में बांस गीत जो है किस जनजाति के लोग करते हैं, देवार, बस देवार, राउत या भाट। इसका राइट आंसर आपको देना है। पहले हमें कमेंट करके दीजिए कि, कि किस जनजाति के द्वारा बांस गीत गाया जाता है। इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। चलिए हम इसका राइट आंसर आपको बता रहे हैं। बांस गीत जो है छत्तीसगढ़ में राउत जनजाति के द्वारा किया जाता है। तो यह क्वेश्चन बार बार सीजी Vyapam में भी आया हुआ है और इसको psc में भी पूछा गया है। तो दोनों क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है कि बांस गीत में को कौन गाते हैं, तो राउत जनजाति के लोग गाते हैं, जिसे हम यादव भी कह सकते हैं। छत्तीसगढ़ में मुख्यतः राउत जाति में आते हैं। चलिए इसकी हम कुछ व्याख्या कर सकते हैं। व्याख्या में बता सकते हैं कि बांस गीत जो है राउत जाति के द्वारा किया जाता है, जिसमें बंसी नुमा बांस की लगभग चौड़ाई हिस्से के आकार का यह बांस का वाद्य यंत्र होता है। इसमें जो है बांस का एक वाद्य यंत्र होता है इसमें बांस गीत में, और उसके सहारे से ही, ठीक है, बंसी नुमा आकृति होता है, उसके सहारे से वाद्य यंत्र बांस गीत में प्रयुक्त होता है। और इसके प्रमुख कलाकार अगर हम बात करें बांस गीत के, तो केजू राम यादव तथा नकुल यादव हैं। आप लोग याद रखेंगे बांस गीत में दो प्रमुख कलाकार हैं, उन कलाकार का नाम आपको याद रखना है। अगर हम बात करें पहला इनका नाम हो जाएगा केजू राम यादव, याद रखेंगे केजू, ठीक है, केजू राम जो यादव हैं वे बांस गीत के प्रमुख कलाकार हैं। और दूसरा है आपका नकुल यादव। तो इस प्रकार से सीजीपीएससी मेंस में भी लिखने के लिए आ सकता है कि बांस गीत क्या है और कौन गाते हैं। तो थोड़ा सा दो नंबर में इस प्रकार के दो से तीन नंबर में आप आराम से बनाया जा सकता है इस प्रकार के क्वेश्चन को कि बांस गीत है जो राउत जाति के द्वारा गाया जाता है, जिसमें बंसी नुमा एक बांस होता है, जिसकी लगभग चौड़ाई हिस्से से आकार में बांस का वाद्य यंत्र है, जिसमें बांस गीत में प्रयुक्त होता है। और इसके हम प्रमुख गीतकार के अगर हम बात करें या कलाकार की बात करें तो केजूराम और नकुल यादव महत्वपूर्ण रूप से बांस गीत के लिए फेमस है पूरे छत्तीसगढ़ में। तो यह क्वेश्चन आपको महत्वपूर्ण रूप से सीजी Vyapam सीजी psc में पूछा गया और मेंस के दृष्टि से भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। और इसी प्रकार का हम सीरीज आपके समक्ष लेकर आने वाले हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कीजिएगा और जुड़ने का प्रयास कीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन जो है महत्वपूर्ण है, उन क्वेश्चनों को हमने सम्मिलित किया है जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। छत्तीसगढ़ से भरथरी गीत, तो भरथरी गीत से हमेशा C G P S C, C G Vyapam और भी चीज़ों में आपको पूछा जाता है कि भरथरी गीत क्या है, इसके बारे में कुछ बताइए, या दो नंबर तीन नंबर में सी जी Vyapam में पूछा जाता है। तो चलिए इसका ऑप्शन आपको बताना है, सारंगी है, तंबूरा है, बीड़ा है या नारंगी है। तो भरथरी गीत का मुख्य वादक क्या है इसके बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भरथरी गीत जो होता है उसमें मुख्य वाद्य होता है सारंगी, यानी कि भरथरी गीत जो होता है वह सारंगी के साथ गाया जाता है। तो इसका ऑप्शन ए नंबर राइट होगा कि भरथरी गीत का जो मुख्य वादक यंत्र होता है वह सारंगी होता है। चलिए हम दो नंबर से तीन नंबर इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है कि भरथरी गीत क्या है, इसके किस में ये वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, इसके प्रमुख गायक कौन है। तो थोड़ा सा हम व्याख्या करेंगे कि भरथरी गीत एक क्या है, लोक कथा है, जिसके अंतर्गत कथा जो होता है उसको गीत के माध्यम से बताया जाता है। इसमें भरथरी से ही समझ सकते हैं कि भरथरी और रानी पिंगला, इनकी कथा एक है, लोक कथा है जो छत्तीसगढ़ में बहुत फेमस है, आप लोग जानते होंगे, थ्योरी आपने पढ़ा होगा। निश्चित रूप से हम इसे रिवीजन के तौर पर लेने वाले हैं जो आगामी एग्जाम में होने वाला है। निश्चित रूप से जब भी लॉकडाउन खुलता है तो vacancy बहुत सारी आने की संभावनाएं लग रही हैं और कुछ ऐसा खबर भी आ रहा है, तो आप निश्चित रूप से तैयारी करते चलें और अपने आप को तैयारी में थोड़ा सा भी ढील न दें ताकि आपको प्रैक्टिस में कम हो। इसी प्रकार के वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो भरथरी गीत के बारे में कभी-कभी मेंस में भी इसमें पूछा गया था कि भरथरी गीत क्या है, इसके बारे में हमें बताइए। तो आपको बताना है कि भरथरी जो गीत है वह छत्तीसगढ़ की एक लोक कथा है, जिसमें लोक कथा में मुख्य किरदार है राजा भरथरी और रानी पिंगला। आपको याद रखना है कि भरथरी एक राजा थे और एक रानी पिंगला, एवं रानी पिंगला की कथा इसमें कही जाती है, वह भी गीत के माध्यम से, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, रानी पिंगला, भरथरी से आप भरथरी हो गए राजा और पिंगला उनकी क्या है, रानी है। इन दोनों की कथा एक छत्तीसगढ़ की लोक कथा है जिसमें इनके वियोग जीवन के बारे में वर्णन किया जाता है। आप लोग याद रखेंगे वियोग जीवन, ठीक है, इसके वियोग जीवन के बारे में वर्णन किया जाता है। और इसकी प्रमुख गायिका सूरजबाई खांडे यह वाद्य यंत्र इकतारा और सारंगी है। जैसे कि एक सारंगी है, इसके अतिरिक्त एक इकतारा का भी प्रयोग किया जाता है, आप इकतारा को भी याद रखेंगे। भरथरी में सारंगी और इकतारा का प्रयोग किया जाता है। और प्रमुख कलाकार जैसे कि हम बात करेंगे, कलाकार हैं सूरजबाई खांडे। भरथरी के प्रमुख कलाकार यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ सूरजबाई खांडे, आपको याद रखना है। सूरज बाई खांडे। सूरज बाई खांडे क्या है? प्रमुख कलाकार है पहले नंबर पर। तो इस प्रकार से भरथरी से हमने समझ लिया है, इतने ही क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। और राजा भरथरी और रानी पिंगला का वियोग का कथन जो है भरथरी गायन है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। इतना आप यदि आप समझ लेते हैं तो भरथरी से आपका कंप्लीट हो जाता है सब, सभी एग्जाम में इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को। चलिए तीसरा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में देखने को मिलता है। भोजली गीत के संबंध में क्या सही है? भोजली गीत के संबंध में मेंस में भी पूछा गया है, सीजी Vyapam और भी जो इसका सीजी psc में भी पूछा गया है भोजली गीत के बारे में। तो भोजली गीत जो है इसमें पूछा गया है कि यह गीत के बारे में क्या सही नहीं है। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। यह इस राज्य का एक गीत है, यह भूमि जल से संबंधित है, यह किसानों द्वारा गाया जाता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा कि यह जो है तीसरा ऑप्शन क्या है, गलत है। देखिए भोजली गीत के संबंध में सही नहीं है आपको छांटना था, तो यह तीसरा क्या है, गलत है। यह राज्य का एक गीत है, भोजली गीत सही है यह कथन। दूसरा कथन है भूमि जल से संबंधित है, भी सही है, लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि यह किसानों के द्वारा गाया जाता है, यह बात क्या है, बिल्कुल गलत है। चलिए हम बात करते हैं भोजली गीत के बारे में। अगर हम कुछ बात करें तो भोजली गीत के बारे में पॉइंट आप याद रखेंगे कि भोजली गीत एक छत्तीसगढ़ का लोकगीत है, यह महिलाओं द्वारा गाया जाता है। याद रखेंगे किनके द्वारा गाया जाता है, महिलाओं द्वारा गाया जाता है। कब गाया जाता है? सावन के महीने में गाया जाता है, सावन के महीने में गाया जाता है। और यह भूमि जल से संबंधित है, इस प्रकार से आप समझ सकते हैं, ठीक है। सावन भादों में गाया जाता है। और भोजली का अर्थ है भोजली, अर्थात भूमि में जल। याद रखेंगे भोजली का अर्थ होता है भो और जली, यानी कि भूमि में जल को हम भोजली कहते हैं, और उसी के संबंधित जो गीत गाया जाता है उसे हम भोजली गीत कहते हैं। और भोजली गीत क्या होता है, इस राज्य का लोकगीत है, यह भूमि जल से संबंधित है और यह महिलाओं के द्वारा सावन भादों में गाया जाने वाला गीत है। और भोजली गीत के बारे में दूसरा कथन यह पूछा गया था और कि भोजली गीत में किन देवी का नाम बार बार आता है, इस प्रकार की भी चीज़ है। और महिलाएं भोजली गीत की अर्थात प्रकृति पूजा करती हैं, ठीक है। तो इसमें प्रकृति पूजा के बारे में बताया गया है। मेंस में इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, तो आप निश्चित रूप से इसे याद रखेंगे। तो आप लोग याद रखेंगे कि भोजली गीत में बार बार किस का उल्लेख किया गया है, ये भी कथन आपको पूछा गया है। हमें कमेंट कर बताएंगे कि भोजली गीत में बार बार किसका नाम लिया जाता है, यह हमें कमेंट कर आप लोग बताएंगे। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं। नेक्स्ट हमने क्वेश्चन बनाया हुआ है, सूची वन और सूची टू को आपको सुमिलित करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं चौथा क्वेश्चन हमारा जो प्रश्न है, इसमें बताया गया कि सूची वन को सूची टू से सुमिलित कर सही उत्तर का चयन करना है। पहला इधर दिया है जवारा गीत, फिर भोजली गीत, फिर गौरा गीत और फिर ददरिया गीत है। इनको आपको क्या करना है, मिलान करना है। इस प्रकार के एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है और पूछा भी जाता है। चलिए हम इसका बात करते हैं, इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो जवारा गीत, जवारा गीत कब गाया जाता है आप लोग इसको बताएंगे और हमें कमेंट कर बताएंगे। तो जवारा गीत को आप लोग याद रखेंगे कंवार में। जवारा गीत क्या है, एक कह सकते हैं कि जब कंवार में दुर्गा जी का पूजन होता है उस समय, उसी समय जवारा गीत उनके प्रसन्नता के लिए गाया जाता है। जवारा गीत यानी कि दुर्गा जो पर्व मनाया जाता है, नवरात्रि का पर्व जो कंवार में मनाया जाता है, उसमें जवारा गीत का आयोजन होता है। चलिए भोजली गीत किससे संबंधित है? तो भोजली गीत अभी हमने बताया है। भोजली गीत यानी कि भूमि जल से संबंधित गीत है और यह गीत महिलाओं के द्वारा सावन भादो में मनाया जाने वाला गीत है और इस गीत को क्या होता है, सावन भादो मनाया जाता है, इसलिए ऑप्शन इसका ये होगा। चलिए गौरा गौरी गीत किस किस गीत को कहा जाता है? तो आप लोग जानते होंगे कि जो गौरा गीत है वह किस गीत से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह दीपावली में गाया जाता है। संपूर्ण लोग जानते होंगे कि जब सुआ नृत्य दीपावली में किया जाता है तो उसे सुआ नृत्य को ही गौरा गीत के नाम से भी हम जानते हैं। इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं कि गौरा गीत क्या है, एक दीपावली के अवसर पर आयोजन किए जाने वाले गीत है जो छत्तीसगढ़ के लोकगीतों में शुमार है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ददरिया गीत। ददरिया गीत के अगर हम बात करें तो ददरिया गीत क्या है, प्रेम गीत है, जिसे हम श्रृंगार गीत के नाम से हम जानते हैं। तो इस प्रकार से आप ऑप्शन को मिला सकते हैं, इस प्रकार के ऑप्शन आपको देने दिए जा सकते हैं क्वेश्चन में और यह सी जी पी एस सी में इस प्रकार के Vyapam में भी आया हुआ है, तो इस प्रकार के आप देखते चलेंगे। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पांचवें नंबर पर है, चंदैनी गीत नृत्य का कथानायक कथानक क्या है। कथानक का मतलब यह होता है कि चंदैनी जो गीत गाया जाता है उसमें किस चीज़ का कथा कहा गया है या किस का विवरण है, किस चीज़ के बारे में बताया गया है। तो चंदैनी यहाँ पर दिया है ऑप्शन कि ढोला मारू है, हीरा रांझा की कहानी है, कि लोरिक चंदा की है, कि नल दमयंती के है। तो यह देखिए सभी हीरा रांझा भी एक प्रेम प्रेमी थे और लोरिक चंदा भी एक प्रेमी है। नल दमयंती की भी कथा आपने सुना होगा, हीरा रांझा की कथा भी सुना होगा, ढोला मारू की कथा भी आपने सुना होगा और लोरिका चंदा की प्रेम कथा भी आपने सुना होगा। तो आपको बताना है कि यह चंदैनी जो छत्तीसगढ़ में फेमस है चंदैनी गीत, यह लोकगीत किस कथानक पर स्थित है, किसकी कथा पर संबंधित है, आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोरिक चंदा। हमारे छत्तीसगढ़ में लोरिक चंदा नाम के एक प्रेमी और प्रेमिका थे जिनके बारे में आ, हमारे जो भी लोकगीत है उसे हम चंदैनी गीत के रूप में उनके कथानक को पर जो है प्रकट किया जाता है और उनके पूरे विवरण को कथा के माध्यम से, गीत के माध्यम से, नृत्य के माध्यम से क्या किया जाता है, प्रकट किया जाता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा और निश्चित रूप से यह क्वेश्चन में आया हुआ है। मेन्स में भी दो नंबर के क्वेश्चन इस प्रकार के एग्जाम में लिखा जा सकता है। आपको लिखना है कि चंदैनी गीत क्या है। तो आप लोग याद रखेंगे कि यह गीत लोरिक चंदा, ठीक है, लोरिक व चंदा के प्रेम प्रसंग, लोरिक और चंदा अलग अलग है, लोरिक एक हुआ और चंदा ये दूसरा पार्ट है, दूसरा है, ठीक है। तो लोरिक और चंदा के प्रेम प्रसंग पर आधारित है, जिसके प्रमुख गीतकार कौन है, चिंता दास जी। इसके प्रमुख गीतकार भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो आप लोग गीतकार के अगर बात करेंगे कि चंदैनी गीतकार के कौन गीतकार हैं, तो इनका आप याद नाम रखेंगे गीतकार में चिंता दास, ठीक है। चिंता दास जी जो हैं वह लोरिक चंदा के या चंदैनी गीत के प्रमुख गीतकार हैं, उनके माध्यम से ही छत्तीसगढ़ में फेमस हुआ है यह गीत। तो आप लोग याद रखेंगे चिंता दास, याद रखेंगे, ठीक है। चिंता दास जी को याद रखना है, जिसके बारे में आपको मेंस में लिखने के लिए आ सकता है, तो इतने को दो नंबर में आप लिख सकते हैं। और प्रमुख वाद्य यंत्र की बात करें तो टिमकी और ढोलक, इसमें टिमकी और ढोलक का प्रयोग किया जाता है, आप लोग याद रखेंगे, टिमकी ढोलक का प्रयोग किया जाता है। टिमकी और ढोलक का महत्वपूर्ण रूप से आपको प्रयोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इतना आपको लिखना होता है। और इसके गीत के प्रमुख पात्र लोरिक रीवा से थे और चंदा आरंग के निवासी थे। तो प्रीवियस ईयर में सी जी पी एस सी 2020 में आपको पूछा गया था कि जो लोरिक चंदा थे, लोरिक और चंदा कहाँ के निवासी थे, तो आपको बताना है कि लोरिक जो थे रीवा के रहने वाले थे। लोरिक जो एक प्रेमी है, है वह जो है रीवा के रहने वाला था, आप लोग याद रखेंगे, लोरिक रीवा का रहने वाला था। और इसका नेक्स्ट है चंदा, चंदा जो थी प्रेमिका वो कहाँ के रहने वाली थी, तो आरंग के निवासी थे। तो इस प्रकार से इतना अगर आप लिख देते हैं मेंस में भी तो निश्चित रूप से इस प्रकार के कथन आपको और दो में दो नंबर मिल सकता है। चलिए प्रश्न की भांति हम क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं, इसी प्रकार का हमारा नेक्स्ट सीरीज चलता रहेगा और प्रश्न के माध्यम से जो भी प्रश्न आ रहे हैं उनका हम एनालिसिस करेंगे, विश्लेषण करेंगे कि मेंस में भी इस प्रकार के क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है और C G P S C pre में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ में गौरा गीत कब गाते हैं, तभी हमने बात किया है, इसका ऑप्शन दिया है कि दीपावली पर, या आपको बताना है कि नवरात्रि पर, या तीजा पर, या होली पर। तो गौरा जी है, गौरा गीत जो है यह कब गाया जाता है आपको बताना है, तो इसका ऑप्शन आपको राइट आंसर बताना है। यह दीपावली के अवसर पर गाया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, दीपावली के अवसर पर गाया जाता है, आप लोग याद रखेंगे। और इस प्रकार के गीत को हम क्या कहते हैं, सुआ गीत को ही गौरा गीत कहा जाता है। थोड़ा सा आप इसे कंफर्म करेंगे कि सुआ गीत को ही क्या है, इसका एक पॉइंट आप इस पॉइंट में लिखेंगे। सुआ गीत के बारे में कई बार मेंस में भी लिखा है, सुआ गीत इक्वल टू क्या है, गौरा गीत। गौरा गीत यानी कि सुआ गीत जो होता है उसमें पार्वती माता को गौरा के नाम से भी जाना जाता है और शिव और पार्वती की उसमें मूर्तियां या कुछ भी हम उसी प्रकार के चिन्ह बनाकर उनकी पूजा और उन्हीं के सानिध्य में यह गीत संपन्न कराया जाता है। तो इस प्रकार के आमतौर पर जो सुआ गीत है उसे ही गौरा गीत कहा जाता है। और यह सुआ गीत कब गाया जाता है, तो दिवाली के अवसर पर शुरू होता है, ठीक है। तो सुआ गीत से कई बार एग्जाम में पूछा गया है, सुआ गीत को ही गौरा गीत कहते हैं। पहला यह फैक्ट आप लोग याद रखेंगे। दूसरा, दीपावली के अवसर पर गाया जाता है, दूसरा फैक्ट याद रखेंगे। तीसरा फैक्ट यह है कि दीपावली के समय यह महिलाओं के द्वारा सुआ नृत्य जो है संपन्न कराया जाता है। तो इसमें केवल महिलाएं भाग लेती हैं, सुआ नृत्य में केवल महिलाएं के द्वारा। या इसमें आप याद रख सकते हैं कि इसमें जो भी महिलाएं होती हैं वही केवल इस नृत्य को गाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बात करते हैं। सुआ नृत्य आपने बताया दिवाली के अवसर पर है, इस गीत को गाया जाता है। इस गीत में भगवान शिव और देवी पार्वती को मनाने के लिए गाया जाता है, जिसे हम गौरा गीत के नाम से जानते हैं। सभी चीज़ें आपने स्पष्ट रूप से किया। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि लोक नृत्य नाटक भी कहा जाता है छत्तीसगढ़ की बहादुरी के संबंध में लोक नृत्य नाटक किसके कहा जाता है? रीला को, लेंजा को, गौर को या पंडवानी को? आप लोग याद रखेंगे कि छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ की बहादुरी के लिए कौन सा गीत फेमस है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंडवानी। आप लोग याद रखेंगे कि छत्तीसगढ़ में जो है पंडवानी गीत जो है बहादुरी के संबंध में एक लोक नृत्य है, जिसमें बताया जाता है कि पंडवानी को बहादुरी के संबंध में लोक नृत्य नाटक भी कहा जाता है। और पंडवानी महाभारत कथा का वर्णन है, जिसमें मुख्य नायक भीम, मुख्य नायिका द्रौपदी हैं। पंडवानी के रचयिता अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ में तो सबल सिंह के नाम से हम जानते हैं। सबल सिंह के प्रमुख रचयिता हैं। और यदि हम प्रमुख जो गीतकार के अगर हम बात करें, जो पूरे बात करें विश्व में इस गीत को यानी पंडवानी को फेमस करने के लिए तीजन बाई को आप लोग जानते होंगे, जिसमें पद्मश्री, पद्म भूषण और जो है पद्म विभूषण सभी से सम्मानित किया गया है। तो निश्चित रूप से आप लोग इनको जानते होंगे। तो पंडवानी से महत्वपूर्ण क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है। पंडवानी छत्तीसगढ़ का एक लोक नृत्य है, आप लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं। और लिख सकते हैं कि पंडवानी गायन जो है महाभारत पर आधारित है। इसकी जो अगर संपूर्ण रूप से पंडवानी के अगर रचयिता रचयिता की बात करें तो सबल सिंह है। और इनके प्रमुख गीतकार इस प्रकार से कह सकते हैं कि जो है पंडवानी जो है उसमें तीजन बाई का महत्वपूर्ण योग योगदान रहा है। पंडवानी में दो शैलियाँ होती हैं, जिसमें वेदमती शैली और कपालिक शैली होता है। यह भी क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें हम बता सकते हैं कि पंडवानी जो है वेदमती शैली में ऋतु वर्मा, झाड़ू राम, पूना राम निषाद तथा रेवा राम साहू का नाम उल्लेखनीय आता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। और इसकी कपालिक शैली में तीजन बाई, शांति बाई, उषा बाई, जितने भी बाई हैं वो पंडवानी के कपालिक शैली में आते हैं। इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। तो महत्वपूर्ण रूप से आपको निश्चित रूप से इस प्रकार के चीज़ें आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है और इसमें दो से तीन नंबर का एग्जाम में अगर पूछा जाता है मेंस में भी तो आप लिख पाते हैं। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आठवें नंबर पर, छत्तीसगढ़ के किस लोक गायन में रागी की भूमिका होती है? चलिए यहाँ पर क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ में रागी की भूमिका, रागी की भूमिका किस में होता है? सुआ में, पंथी में, ददरिया में, पंडवानी में। तो आपको बताना है कि रागी का प्रयोग किस नृत्य में होता है या किस नृत्य में रागी का प्रयोग किया जाता है, आप लोग बताइए। देखिए सुआ नृत्य, पंथी नृत्य, ददरिया और पंडवानी। तो रागी का आप लोग जानते होंगे किस गीत में प्रयुक्त होता है। इसका कथन आप लोग खुद हमें दीजिएगा, ठीक है, या आपको कमेंट करके हमें बताना है कि रागी का प्रयोग किस गायन में किया जाता है, किस लोक गायन में किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के लोकगीतों का राजा कहा जाता है, इसका राइट आंसर बताना है। छत्तीसगढ़ के लोकगीतों का राजा किसे कहा जाता है? सभी लोग जानते होंगे, इसका राइट आंसर होगा इसका मैं बता दे रहा हूँ, रागी का जो प्रयोग है पड़वानी में किया जाता है, आप लोग जानते होंगे। चलिए नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ के लोकगीतों का राजा किसे कहा जाता है? तो इसे राइट आंसर हो जाएगा ददरिया गीत को कहा जाता है, लोकगीतों का राजा। ठीक है, तो इस प्रकार की चीज़ें भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। ददरिया गीत जो है छत्तीसगढ़ के लोकगीतों का राजा कहलाता है। यह सवाल जवाब शैली पर आधारित है। इसमें फसल बोने के समय गाया जाता है। इसे प्रेम गीत, प्रणय गीत के रूप में जानते हैं, अर्थात इस गीत में श्रृंगार रस की प्रधानता होता है। तो छत्तीसगढ़ में लोकगीतों का राजा है ददरिया गीत को, इसे प्रणय गीत कहा जाता है। ददरिया गीत को याद रखेंगे। तो इस प्रकार के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे बनेगा। श्रृंगार प्रधान रस किस गीत में है? तो ददरिया है। कई प्रकार के पैटर्न में आपको इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, तो इतना आप लोग निश्चित रूप से याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर गायन के लिए प्रसिद्ध कलाकार आपको बताना है कबीर गायन के लिए। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कबीर गायन के लिए कौन सा कलाकार फेमस है, इसको बताना है आपको। इसका राइट आंसर क्या होगा? तीजन बाई, भारती बंधु, देवदास बंजारे या ममता चंद्राकर। तो कबीर गायन के लिए प्रसिद्ध कलाकार हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारती बंधु। भारती बंधु क्या है? कबीर गायन के लिए महत्वपूर्ण रूप से फेमस है। उनके माध्यम से ही कबीर जी की जो महत्वपूर्ण है उनके बारे में महत्वपूर्ण रूप से हम देख पा रहे होंगे कि भारती बंधु जो हैं वह कबीर गायन के लिए हमारे छत्तीसगढ़ में फेमस है। इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपला गीत छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित किस वंश के इतिहास से संबंधित है? प्रीवियस इसमें भी पूछा गया है और इससे संबंधित और एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है निश्चित रूप से। चलिए हम बात करते हैं गोपला गीत का। तो गोपला गीत के बारे में आप बता सकते हैं कि इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कलचुरी वंश। ठीक है, गोपला गीत में किस वंश के बारे में बताया गया है? तो कलचुरी वंश के बारे में महत्वपूर्ण रूप से बताया गया है। चलिए हम थोड़ी सी व्याख्या करने की कोशिश करते हैं इसमें। तो पहला आपको फैक्ट इसमें याद रखना है कि कलचुरी, ठीक है, कलचुरी जो कालीन थे उनके बारे में हमें महत्वपूर्ण जानकारी मिलता है गोपला वंश के गीत से, जो कि मध्यकालीन इतिहास के कलचुरी वंश में। और इस गाथा में कल्याण साय के वीरभट्ट गोपाल राय का स्वर भी व्यक्त हुआ है। यह काव्य शैली में लिखा गया है। ये दो चीज़ें आप याद रखेंगे, यह काव्य शैली में लिखा गया है और इसमें इसके द्वारा लिखा गया है, तो आप लोग लिखेंगे कल्याण साय के वीरभट्ट गोपाल राय का स्वर व्यक्त हुआ है। ठीक है, याद रखेंगे वीरभट्ट गोपाल राय का, याद रखेंगे वीरभट्ट गोपाल राय का वर्णन है इस गोपला गीत में, जो कि कलचुरी काल से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट है, बसंत ऋतु में गाया जाने वाला गीत कौन सा गीत है? तो सभी लोग जानते होंगे बसंत ऋतु में फाग गीत गाया जाता है, जो कि फगुआ या कह सकते हैं होली गीत के नाम से भी हम जानते हैं छत्तीसगढ़ में। तो बसंत ऋतु में गाया जाता है फाग गीत। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन जो सी जी प्रीवियस में, सी जी psc में इस प्रकार के एग्जाम में आए हुए हैं। इसी प्रकार का हमारा नेक्स्ट सीरीज भी रहेगा। आप लोग जरूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी आप ज्वाइनिंग हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। MK KNOWLEDGE GROUP है, आप लोग लिखेंगे कैपिटल लेटर में MK KNOWLEDGE GROUP, यदि आप लिखते हैं तो निश्चित रूप से आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा, ज्वाइनिंग हो सकते हैं। और इसी प्रकार के नए वीडियो के लिए प्लीज़ हमारे मनोबल बढ़ाते रहें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।